हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ में। आज हम बात करने वाले हैं Orient ग्रीन शेयर के बारे में। देखिए मार्केट जो है बहुत ही बुरी तरीके से आज क्रैश होते हुए देखने को मिली। क्यों क्रैश हुई है इसके बारे में भी हम बात करेंगे, और Orient green power share को लेके जो न्यूज़ निकल के आई है आज ही, उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं वीडियो के अंदर। तो चलिए सबसे पहले अगर निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो देखिए मार्केट जो है रिकवरी करते हुए देखने को मिला था आज, लेकिन फिर से एकदम से तीन बजे के बाद जो है मार्केट हमें क्रैश होते हुए देखने को मिला। लगभग 215 पॉइंट्स की गिरावट निफ्टी फिफ्टी में एंड ऑफ the day हमें आज देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोलह हज़ार नौ सौ अट्ठावन पॉइंट्स पे आके निफ्टी फिफ्टी अपनी क्लोजिंग देते हुए नजर आया। पिछली क्लोजिंग सत्रह हज़ार एक सौ तिहत्तर पॉइंट्स पे थी और आज one point two five percent की गिरावट हमें निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिली है। अगर वहीं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की भी बात करें तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी देखिए लगभग सात सौ तीन पॉइंट्स की गिरावट आज फिर से देखने को मिली। छप्पन हज़ार चार सौ तिरसठ पॉइंट्स पे आके निफ्टी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने अपनी क्लोजिंग दी है। पिछली क्लोजिंग सत्तावन हज़ार एक सौ छियासठ पॉइंट्स पे थी और आज one point two three percent की गिरावट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी देखने को मिली है। जो मेन रीजन जो है मार्केट क्रैश होने का अभी फ़िलहाल ये निकल के आ रहा है कि रूस में और यूक्रेन में जो वॉर चल रहा है वो हो सकता है कि वर्ल्ड वॉर थ्री का रूप ले ले आज, क्योंकि अनाउंसमेंट हुई है कि शायद वर्ल्ड वॉर थ्री हो जाए, जिसकी वजह से आपको आज मार्केट क्रैश होते हुए देखने को मिला है। अगर आज की बात करें तो देखिए सिर्फ पाँच पैसे की ही बढ़त हमें Orient green power में देखने को मिली है। लगभग जो है बारह रुपये दस पैसे पे पिछली क्लोजिंग थी और आज लगभग पॉइंट फोर वन परसेंट की ही जो है हमें तेज़ी आज इस स्टॉक के अंदर देखने को मिली है। वॉल्यूम देखें तो लगभग सेवेंटी वन लाख शेयर्स का वॉल्यूम आज की डेट में Orient green power में हमें देखने को मिला है। अगर बीते एक महीने की बात करें तो एक महीने में स्टॉक लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास की गिरावट दर्ज कुछ कर चुका है। अभी तक लगभग दो रुपये दस पैसे की गिरावट हमें Orient green power में देखने को मिली है। मार्केट कैप देखें तो लगभग 910 करोड़ के आसपास का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन, मार्केट कैपिटलाइजेशन भी बहुत ही बढ़िया कंपनी का और बहुत ही बढ़िया स्टॉक है रिन्यूएबल एनर्जी का, और आने वाले टाइम में स्टॉक आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स भी दे सकता है। अगर बीते छः महीने की बात करें तो छः महीने में स्टॉक ने लगभग डेढ़ सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स जो है अपने निवेशकों को अभी तक दिए हैं, यानी कि सात रुपये पैंतीस पैसे तक ये स्टॉक अभी भाग चुका है। जिन लोगों ने पहले से इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक में अंदर करके रखी हुई है उन लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट भी अभी हो चुका होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मुझे और मोटिवेट करेगा ताकि stockmarket से रिलेटेड सही स्टॉक्स के बारे में सही जानकारी आप लोगों तक पहुंचा पाऊँ। तो चलिए जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो आज ही की, देखिए 19 अप्रैल 2022 की ही न्यूज़ है आज की। जो कंपनी जो है देखिए 230 करोड़ रुपए का जो फंड है वो रेज करने वाली है। आज की मीटिंग है, जो meeting of the board of directors commenced at eleven thirty A M and concluded at twelve thirty five P M, यानी कि आज साढ़े ग्यारह बजे जो मीटिंग हुई है आज Orient green power की, तो उसमें ये हुआ कि जो कंपनी है वो 230 करोड़ रुपए जो है इक्विटी शेयर्स के जरिए जो राइट इशू करने वाली है, उसकी वजह से जो कंपनी 230 करोड़ रुपए जो है फंड रेज करने वाली है, जिसकी वजह से आपको आने वाले दिनों में इस स्टॉक के अंदर भी तेज़ी देखने को मिल सकती है।
अगर कंपनी के ओवरव्यू की बात करें तो देखिए मार्केट कैप 912 करोड़ का 20 दिन की एवरेज वॉल्यूम तिरानवे लाख निवासी हज़ार एक सौ इक्यानवे शेयर्स और बुक वैल्यू पर शेयर भी लगभग छः रुपये के आसपास हमें Orient green power में देखने को मिल रही है। P ratio thirty five point nine zero, P B ratio two point zero five का है। अगर टेक्निकल चार्ट के हिसाब से देखें तो फिलहाल ये स्टॉक जो है आरएसआई लेवल के हिसाब से देखें वो एक कंसोलिडेशन जोन में अभी फिलहाल ये स्टॉक आपको देखने को मिल रहा है। आरएसआई लेवल लगभग फोर्टी के अराउंड आ गया, यानी कि स्टॉक जो है अभी बाइंग जोन में है। रिन्यूएबल एनर्जी में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिलहाल आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं इस स्टॉक के अंदर, क्योंकि ये स्टॉक जो है बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, बहुत ही कम टाइम में मल्टी बैग रिटर्न्स आपको ये स्टॉक आने वाले दिनों में भी दे सकता है। अगर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स की बात करें तो पहला रेजिस्टेंस जो है बारह रुपये चालीस पैसे, सेकंड रेजिस्टेंस बारह रुपये सत्तर पैसे, थर्ड रेजिस्टेंस बारह रुपये नब्बे पैसे का है। और यहाँ पे अगर और भी गिरावट स्टॉक के अंदर देखने को मिलेगी तो पहला सपोर्ट ग्यारह रुपये नब्बे पैसे, सेकंड सपोर्ट ग्यारह रुपये सत्तर पैसे और थर्ड सपोर्ट ग्यारह रुपये चालीस पैसे का है। अगर प्राइस वॉल्यूम की बात करें तो एक साल में स्टॉक ने लगभग पाँच सौ पचहत्तर परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स जो है अभी तक अपने निवेशकों को दिए हैं और तीन साल में लगभग ढाई सौ परसेंट के ही पॉजिटिव रिटर्न्स जो हैं ये स्टॉक अपने निवेशकों को दे पाया है। और फाइनेंशियल्स की बात करें तो कंपनी जो है ईयर टू ईयर अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर पा रही है। लास्ट ईयर लगभग दो सौ छप्पन करोड़ का रेवेन्यू जो है कंपनी ने जनरेट किया था, but as compare to previous years जो कंपनी ने कम रेवेन्यू इस पिछले साल में रेवेन्यू जनरेट कर पाई थी। अगर कंपनी के ऊपर डेप्ट की बात करें तो लगभग लगभग ढाई करोड़ के आसपास का जो कंपनी के ऊपर डेप्ट हमें देखने को मिल रहा है। हाँ, ईयर टू ईयर 2017 के बाद की बात करें तो देखिए डेप्ट जो कंपनी पे लगभग ढाई करोड़ के आसपास ही हमें देखने को मिल रहा है अभी फ़िलहाल स्टॉक के अंदर। अगर कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें तो जो सेल्स है वो भी अच्छी खासी है, लगभग बयासी करोड़ के आसपास की सेल हमें दिसंबर क्वार्टर में देखने को मिली और अभी टोटल इनकम जो है वो लगभग बयासी करोड़ के आसपास की अभी हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिली है दिसंबर क्वार्टर के अंदर। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो लगभग 48 परसेंट शेयर हैं जो मार्केट के वो प्रमोटर्स के पास हैं और 46 परसेंट शेयर जो हैं वो मार्केट में वो पब्लिक के पास है। यानी कि प्रमोटर्स की होल्डिंग भी स्टॉक के अंदर अच्छी खासी है और पब्लिक की भी होल्डिंग। तो प्रमोटर्स की होल्डिंग सबसे ज़्यादा होने की वजह से आपको स्टॉक में अभी आने वाले दिनों में भी तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि न्यूज़ भी जो आज निकल के आई है तो जिसकी वजह से भी आपको स्टॉक में और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है अभी आने वाले दिनों में।